गुरकपुर में आज योगी आदेतनात का घरगर प्रचार कल दाखिल किया था नामांकर प्रचार पर निकलने से पहले ही योगी ने जन्रता को चताया कहा विरोगियों की नियत में खोट सदर प्रहनी के जरुवत पीछे पिपक्स जो खेल खेलना चाता है वह इस बात को प्रदर्सित करता है कि उनका जो नियत है वो उसमें खोट है पूरवांचल के सिख वोट बैंक पर भी बीजेपी के नज़ार गोरकपुर के महद्दिपुर में आज सिख समुदाय को सम्बोधित करेंगे योगी पर्शमी उतर प्रदेश के लोगों से वर्चल समवाद में पीए मोदी ने अकलेश यादब पर किया वार कहा फर्जित समाजवादी गरीबों को नहीं मिलने दे रहे है उनका हग यूपी में आज बीजेपी एधाक्षर जेपी नड़ा का मारिथन प्रचार दोपहर बारा बचकर चालीस मिनट पर हापुर में करेंगे रैली जेपी नड़ा आज मुराद अबाद में भी करेंगे रैली बाद में नौडा में करेंगे डोर टोर कैमपेन यूती के साहरनपूर में मायवती की रैली आज नए नारे के साथ मैदान में उत्री हमने के बाब जूद यूती में अस्दुदीन ओवेसी का मैर्थन प्रचार जारी आज करेंगे तीन रैली आज दो पहर बारा बजे लो नी दो बजे चपरॉली और शाम चार बजे गढ़ मुक्तेश्वर में ओवेसी की रैली श्रीनगर के जपूरा इलाके में देश्वत गर्दों से पुल्स की मुणभेड दो आतंक वादी धे उन्भेड बिमार गया एक आतंकी था लश्वर का कमांडर दूसरा टीरिफ का आतंकी खाली में आदन दुकान में रुई हत्या में शामिल था श्रीनगर बिमार गया आतंकी दो पिस्तॉल बरामत प्राधियों नी युवकपक के चाकु से दर्जन हुआ है ये सड़क पर भी हट्या के तमाशवीन बने रहे हैं लोक सिस्टीवी में कैद भी दिल दहलाने वाली तस्वीर यूपी के रामपूर में वीजिन सड़क हासा पाच लोगों की मौद ब्रिकर पर उचल कर वेकाबू भी गाड़ी दूसरी गाड़ी से टक रहे हैं रामपूर हाथे के सभी पाच बतक मुरादाबाद के रहने वाले ड्राइवर गब भी रूप से घायल अस्पिदाल में कराया गया भरती यूपी के उन्नाव में ब्रदनाक हाथ साती इन पुलिसकर्मियों की गई जान सड़के किरारे खड़ी पुलिस की गाड़ी पर पल्टा दूद का टाक कर उन्नाव में एक स्पिस्वे पर हुए एक और हाथ से में एक ही परिवार की तीन लोगों की मौत रीवा से जा रहे थे नौड़ा दिले एसियार का फिर घने कोहरे से हुआ सामना सुबह के वक्त बेहत कम रही विजिबलिटे एक वोटकैंट सदर पटेल मार धौला कुआ समेथ कई इलाके धुंद की चादर में लिप्टे सड़क पर लाइट चला का निकली गारिया पिसर भरत के पहाड़ी इलाकों में मौसम के तेवर सक्त दो दिनों से जारी है बारिश औ बर्थ बारिये नैनिताल में जोड़दार बर्बारी की चलते जंजी वन्ठा बर्थ में फसे कई वाहन जिबला में भी दो दिन तक जोड़दार बर्थ बारी सड़क पर जमी बर्थ में फिसली पस पंज़ाब कॉंग्रस की बीच अंद्रूनी का लह जारी प्रदेश कॉंग्रस अठेक्ष नव्जो सिंग सिद्धू का बयान पंज़ाब में सीम पत के सही उमीदवार का चैन कर कॉंग्रस जीत सकती है चिनाल नव्यूसिंग सुद्दू का दावा पंचाब में कॉंगर सीम पत के सही चहरे का फैसला कर जी सकते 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 सीट हार सक्से बाची पत का सही चहरा कौन होगा इसे सपर्ष्ट करने वाला मैं नहीं आलक कमान को लेना है इस पर फैसला सिद्दू के मताबिक पंजाब को इमानदार और रोड में आप ताय करने वाला सीम चाहिए लेकिन अभी तक के मुख्यमंत्री केंज की कटपुद्लियां बने रहे घरिम मोट डाला केस में गरफ्दार पंजाब के सीम चंई के बतीजे पुपिर निसिंग हनी की बड़ी मुख्यन आठ परवरी तक मिदी के रास्त में एदी के खिलासे से सीम चनी की बड़ी मुख्यलें बतीजे हनी पर ट्रांसफर पोस्टिंग में करोडों की कमाई का आरोप 10 करोड उपए लेने की बात कभूली पीदी के खुलासे से विक्रम अजीठिया को सीम चन्नी पर वार का मिला मौका कहा पंजाब के सीम चन्नी को सर्फ हानी और मानी की है परवा अमादी पाटि में की सीम चन्नी पर टिया करा रवार के जिवाल बोले चन्नी ने 111 दिनों में बड़े से बड़े भिश्चाचारी को दीमाद बतीजे पुपेंदर सिंग हनी की गिरफ्तारी पर बोले सीम चन्नी कानून कर रहा अपना काम बतान कोट में रख्षा मंतरी राजना सिंग का बड़ा बयान कहा अगर थोड़ा और प्रयास किया गया होता तो करतारपुर साहिब होता भारत का हिस्सा राजना सिंगे राहूल गांदी पर किया वार गल्बान घाठी का जिक्र करते वे राहूल गांदी को चीन का भूप उकरा दिया अग्दुदी नौवेसी ने संसत को दी खुद पर हमले की जानकाली सरकार से पूछा आरोपियो पर क्यों नहीं लगाया यूरेपिये पर किसी किर्किट पर किसी किर्किट मैच पर किसी टीम की ताईद करता है तो यूए पिय लगता है एक सिटिंग एंपी के ओपर यूए पिय नहीं लगेगा सर पर हमले को लेकर लोग सभा में बयान देंगे ग्रे मंत्रिया मिर्शा संसत में पियूश गोयल ने दी जानकाली अज दुदिने ओवेसी के सरकार ने दी जड श्रिडी के सुरक्षा ए आए एम्म के अधक्ष ने किया इंकार बोले ग्रे मंत्री को चट्टे लिक कर मांगूगा बुलेट प्रूफ कारी जादर इन्यों के लिए निया एक रासत में भेज़े गए ओवेसी पर हमले के आरोपी कल कोट से रिमांट मांगेगी पुलिस अज अलिकर और और कूल विधानसवा शेत्र में प्रियंक अकान्दी करेंगी प्रिचान दो पहरवारा बज़े पहुँचेंगे अलिकर रक्षा म AGRA में करेंगी रैली Mतरो में दो रैली करेंगे रैजा सेंग पहली सुबई 11 बच कर 40 मिनट पर बल देव विधानसवा शेत्र में अज अलिकर और मतरो में सबाजवारी प्रचार अभियान को गती दे गी अकिलीश तो पहर 12 बच कर 15 मिनट पर अलिकर भीवी सब्सक्राइब करेंगे शुरुआर रामकुपाल यादव को टिकेट मिलने से प्रगतिश्वीद समाजवादी पार्टी के कई बड़े नीता नाराज निर्दली चनाव लड़ने के तैयारी अगले शावर की पत्मी डिम्पल यातव का बयान यूपी में समाजवादी पार्टी से डरी हुए बीजेपी अगर जीत गई तो सहरा बंदेगा रमजान के सरपर किसी दिवारी और ठाकोर के सरपर ने बीजेपी सामसर ब्रिज भूशन शरन सिंग तुकबंदी करते हुए ये भी कह गए कि सहरा रायस्थान में बंदेगा राजस्थान खुशोगा पाकिस्तान रहेगा हारेगा हिंदुस्तान बीजेपी सामने लाएगी वादे का पिटारा जारी होगा चिनावी संकल पत्र पिए मूदिया घरबाद जाएंगे ग्यारवी सदी के संतर रामानुजजाचारी की 216 फुट उची प्रतिमा का करेंगे नावरन पंचित धातु से बनी इस प्रतिमा को स्टाट्यो ओफ एक्ष्वालटी दिया गया नाव अधरबाद में पिए मूरी इंडिनाशनल क्रॉप रिसर्च इंस्ट्यूट भी जाएंगे पचासवी वश्गार्ट के समारों में करेंगे श्रकत राहुल गांदी आजाएंगे रोज बरकन दोपहर बारा बज़े कच्छा मंड़े में एकसानों से करेंगे सम्वार अधरबाद में शाम जाएंगे राहुल की वर्चुल एर्ड वैली शाम करीब साड़े पांच पटे हरकी पैड़ी पर गंगार्ती में होगे शामर चिनावी सर्गर्णियों के बीज देश में कोरोना का कहर जानी महराष्ट में कल कोरोना से एक क्यासी लोगों की गई जान 134,840 नए के सामने आए नए भरे लोगों के जाने बीजियो ।ी और बात्य आए लैंड प्यधर विना पनाश्वल कोरोना से करनाटिक में कल कोरोना से तिर पर लोगों की मौट 14,950 नई कोरोना केस सामने आ है तुमलादों कल कोरोना ने ली 30 लोगों के जान 9,616 नई केस सामने आ है परश्मंगाल में कल कोरोना से 35 लोगों की मौट 1500 से जाधा नई कोरोना मरीष सामने आ है यहार में पेनलडलिस कोविट वैक्सिन के शुरवा जनका भी थक वैक्शिनेशन नहीं हुआ ऐसे लोग ले सकते हैं पेनलिस वैक्सिन की तीन डोस राचबोट राजकोट के हिससे में अगले सब्तार जोने वाली है खास उपलंधियां सौफी सदी वाक्सिनेशन होगा पूरा चप्रा में एक शक्स ने खुद के हत्या का जूटा ड्रामा रचकर प्रिमिका के घरवालों को फसानी के साज़ी शची पुलिस ने एरादे पर फेर अपानी पदेपुर पुलिस ने अवैस शराब की भारी खेट के साथ दस लोगों को क्या गिरफदार आज ये पुन में शार कहदियों को फकड कर आटो से ले जाते वक्त भाद से कर शकार वेपुलिस कर भी बाइस किलोविटर पैदर चलकर आरूपियों की कोर्ट में कराई प्रेशी उत्राखन में बर्बारी से उत्रकाशी का ये मुनाख हाजी से टूटा संपर के अंगोतरी हाईवे पर भी बर्फ में फसीद बारात शादी करने पैदल ही गया दूरा उत्रकाशन के पॉड़ी गडवाल में भारी बर्बारी से बंद हुए गई रास्ते जिसे भी मशीनों से हटाई जा रहे बर्फ रूद रुप्रिया के ग्रावी उश्वेत्र में बर्फ की बारिश ने बढ़ाई लोगों के मुश्किले लेकिन बर्बारी के बीश्थ रखते नजर आएगा वाले बागेशे में बर्बारी से जन्जीवन अस्त वेस्त बंद किये गए जिले के सारे स्कूर टीरे के उपरी हिस्से में हुई भारी बर्फ बारी के चलते चंबाग करातल धनोल्टी मूट अमार्गपन प्रशासने लगाई पांच जीसीवी मशीन है खुद्रत ने किया भगवान बदरी विशाल के धामकाद बुश्रिंगा च्छे से आठ फीट बर्फ की आगोश में लिप्टा भगवान बदरी का मंदर के दानाथ धाटी में जम्टर बर्बारी पूरे इलाके में बिशी है पांस से छे फीट मूटी बर्फ की परद हिमाचल में बर्बारी का लॉंग डाउं अस्थ वेस्थ हुआ जजीवन के इलाकों में विजली कुल घरों में दुपके लोग हिमाचल विशेव के भागीचों के लिए वर्दान हो रही साबद बर्बारी के सानों के चेहरे पर तैर रही मुस्कार बीते दो दिरों से कुलो मनाली में जारी है बर्बारी का दौर अंधेरे में डूबे ग्रामिने लाकें विजिंग में विंटर ओलंपिंग गेंज का उधगाटन समारों से दूर रहा भारत अमर्का ब्रिटन जापाज समेट काई देशों ने किया भाषकार विंटर ओलंपिंग गेंज के उध़ाटन समारों के स्टार में मान रहा रहा रूसी राश्पती पुतिन बर्तीस देशों के राश्प्रमप को एश्रामर्ट सीरे में अमर्का के बडि कारवाई हवाई हमले बे मारा गया, स्लामक स्टेट का कमांडर इब्राहिम अलहाश्पी अमर्का के स्कूलों में नई शिरुवात, कैंटीन में बच्चों को परोसा जारा है शाकहरी खाना तीरों में चोटा याद ले बोमां दुर्गटनागर साथ पर इटकों की मौत पूर्स जनखली उक्रेइन में सानी फ्रेइनिंग ले रही आम चरता वड़ी ताधात में पहुंच रहे लोग सामने आया मायन मार्स सेना की बरबर कारवाई का विडियो दो गाओं को पूरी तरकिया तबार धाई सौ घरों में लगाई याद दिन्या में बढ़ता जा रहा है कोरोना का कोराम 24 गंदे में सामने आये 30,65,000 नए मरीज एक दिन में 11,310 लोग की मौत अमारगा के 25 राजयों में बरबारी का कहर सामने आये टेकसेस के पहाडों पर जमी बर्ब की तस्वीर हैं अमारके उद्योपती अलन मस्क की कामपनी स्पेस एक्स ने एक साथ छोड़े 49 स्टारलिक साटलाइट फ्लॉरिडा के कैंटी स्पेस सेंटर से लॉंचे